तो वाट्सअप गाइस जामिया मिलिया इसलामिया की अपडेटी रिजर्वेशन पॉलिसी जो की आ चुकी है ऑफिसल विबसाइट की आप जाके इसे भी देख सकते हैं तो यह है ऑफिसल विबसाइट से लीगए डेटा और आप उस सेम डेटा ऑफिसल विबसाइट पर मिल जाएगी तो आप देख सकते हैं कि यहां पे जामिया मिलिया इसलामिया के लिए जो रिजर्वेशन पॉलिसी बहुत है और अजीव है दीम्ड उनिवर्सीटी में तो आपको कोई रिजर्वेशन नहीं मिलती है स्ट के लिए यहां पे थोड़ा डिफरेंट है यहां मुस्लिम बच्चों को प्रायर्टी जादा दी जाती है इसलिए यहां पे आप देख सकते हैं जन्र के लिए जो है वो 40 परसंट और पी ड़ो के अंदर के जो लोग होते हैं उनके लिए 5% है और सीट की बात करें तो ये आप सीट्फीरेंटे में यहुत सीन के दी दी घई हुए कि अगर 30% मुस्लिम के लिए 15 सीट्स ए 10% मुस्लिम के लिए व्कर्ट के लिए 5% और मुसलिम OVCST के लिए 5 और इंटरनल के लिए 2.5 औ तो PWD के लिए फिर 2.5 और यहां जनरल के लिए 20 सेट्स तो यह है कुछ जामिया मिलिमिया की इसलामिया की अजीबो गडीब रिजर्वेशन पॉलिसी और यही चाने इनकी क्या है रिजर्वेशन पॉलिसी और एक बताई गई है कि PWD में आप अगर particular specified format पे अगर आप अपना certificate नहीं बनवाते हैं जो कि नीट का official website पे दी गई है तो फिर आपके admission कर दी जाएगी तो इसलिए इस बात को आप बहुत ध्यान से समझे और वहीं से बनवाए जहां पे आपको दी गई हुई है कि आपको कहां से particular बली बनवाना है तो आपको वीडियो समझ में आया होगा और प्लीज अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब की चैनल को और यह प्लीज कमेंट में करके बतलाना कि तुम किस कौन से category से बिलोंग करते हो और क्या तुम इस college में जाना चाहते हो या नहीं all right so that's all for today thank you everybody